नमस्कार, जोहार, जय हिंद। आप सभी का Rojgar Tv में स्वागत है। mukhyamantri maiya samman yojana को लेकर बहुत बड़ी अपडेट सामने आ रही है, जो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। जैसे कि आप सभी को पता होगा कि 13 सितंबर से mukhyamantri maiya samman yojana के दूसरी किस्त का पैसा आना शुरू हो गया है, लेकिन बहुत कोई के अकाउंट में अभी तक दूसरी किस्त का पैसा नहीं आया है। बहुत सारी ऐसी महिलाएं बहनें हैं जिनके अकाउंट में ना तो पहली किस्त का पैसा आया है और ना ही दूसरी किस्त का पैसा आया है। अब हमारा सितंबर भी खत्म होने जा रहा है, अक्टूबर आ जाएगा और 10 से 12 दिन के बाद हमारा तीसरी किस्त का भी पैसा आना शुरू हो जाएगा। तो क्या आप लोगों के अकाउंट में पैसा आएगा या फिर नहीं आएगा? किस प्रकार से mukhyamantri maiya samman yojana में भ्रष्टाचार हो रहा है, जो पेपर में अपडेट आया हुआ है सारा अपडेट यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाऊंगा और साथ ही साथ बताऊंगा। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिए और अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और जैसे कि आप सभी को पता होगा कि mukhyamantri maiya samman yojana को टक्कर देने के लिए बीजेपी एक योजना ला रहे हैं जिसका नाम है गोगो दीदी योजना। और ये जो गोगो दीदी योजना है इसका भी आवेदन बहुत ही जल्द शुरू हो जाएगा। तो सब कुछ यहाँ पर मैं आप लोगों को एक एक करके विस्तार से बताता हूँ, आप लोग देखते चलिए। देखिए, हमारा mukhyamantri maiya samman yojana का जो लाभ है, मुख्यमंत्री जी बोले थे कि हर एक महीना के 15 तारीख तक, 15 तारीख तक बोले थे कि 15 तारीख तक सभी के अकाउंट में पैसा भेजा जाएगा, लेकिन पैसा नहीं भेजा जा रहा है। पहले किस्त का पैसा आ गया है आपके अकाउंट में, दूसरी किस्त का पैसा नहीं आया है। इसका मतलब यही हुआ कि वहीं से पैसा नहीं भेजा गया है, इसीलिए आप लोगों के अकाउंट में अभी तक पैसा नहीं आया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि किस प्रकार का भ्रष्टाचार यहाँ पर mukhyamantri maiya samman yojana में हो रहा है। चलिए यहाँ पर मैं आप लोगों को एक एक करके अपडेट दिखा देता हूँ। तो सबसे पहला अपडेट आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे पहला अपडेट आप लोग यहाँ पर देख लीजिए कि झारखंड मुक्ति मोर्चा का mukhyamantri maiya samman yojana को लेकर बहुत ही जल्द बैठक होने वाला है। maiya samman yojana को लेकर हुई झारखंड मुक्ति मोर्चा की बैठक, मतलब यहाँ पर बैठक हो चुका है और तीसरी किस्त का पैसा कब से जारी होगा इसको लेकर भी बहुत ही जल्द बैठक होने वाला है। देखिए, पैसा आपके अकाउंट में नहीं भेजा जा रहा है, इसके बारे में हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते, क्योंकि इसको लेकर ऐसा मुख्यमंत्री जी ने कहीं पर भी कुछ भी नहीं बोला है। मुख्यमंत्री जी तो ये बोल रहे हैं कि मैंने दूसरी किस्त का जो पैसा है हर एक महिला के बैंक अकाउंट में भेज दिया है, लेकिन रियल में हर एक के अकाउंट में अभी तक पैसा नहीं आया है। बहुत सारी ऐसी महिलाएं हैं जिनके अकाउंट में अभी तक पैसा नहीं आया है। दूसरी किस्त छोड़ दीजिए, बहुत सारी ऐसी महिलाएं हैं जिनके अकाउंट में अभी तक एक भी किस्त का पैसा नहीं आया है। इसके बाद आप यहाँ पर आगे और देख सकते हैं, एक प्रभात खबर में एक अपडेट आ रहा है जिसमें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी बोल रहे हैं कि झारखंड में जो विधानसभा चुनाव होगा इससे पहले Maiya Samman Yojana में जो भी एक हज़ार रुपया मैं दे रहा हूँ इसको मैं डबल कर दूंगा और आप लोगों को दो हज़ार रुपया मिलेगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं एक अपडेट है कि झारखंड विधानसभा चुनाव से पहले बोले हेमंत सोरेन maiya samman yojana की राशि कर देंगे दो हजार रुपये। देखिए मेरे अनुसार मुख्यमंत्री जी अगर एक हज़ार दे रहे हैं तब भी अच्छी बात है, दो हज़ार दे रहे हैं तब तो और बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन मुख्यमंत्री जी को यहाँ पर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि मैंने देखा है ऐसे तो वीडियो के नीचे जो कमेंट आता है आप लोगों का मैक्सिमम कमेंट्स आता है कि हमें पैसा नहीं मिला, हमें पैसा नहीं मिला। हेमंत सोरेन जी जो भी ट्वीट करते हैं, ट्वीट में जो रिप्लाई आता है मैक्सिमम रिप्लाई आता है कि हमें पैसा नहीं मिला, हमें पैसा नहीं मिला। तो मुख्यमंत्री जी को इस चीज़ को थोड़ा ध्यान देना चाहिए और जिनके अकाउंट में अभी तक पैसा नहीं आया है उनके अकाउंट में जल्दी से जल्दी पैसा भेजना चाहिए, क्योंकि चुनाव सामने आ रहा है। अगर मुख्यमंत्री जी पैसा नहीं भेजेंगे तो मुख्यमंत्री जी को ही यहाँ पर दिक्कत होने वाला है। तो यहाँ पर दो हज़ार दे रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन सबसे पहले तो मुख्यमंत्री जी को ये देखना चाहिए कि किनके अकाउंट में अभी तक दूसरी किस्त का पैसा आया है और किनके अकाउंट में पैसा नहीं आया है। आप इस कंप्लीट अपडेट को देखेंगे तो देख लीजिए क्या लिखा गया है कि झारखंड विधानसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस की तैयारियों की समीक्षा के बीच मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बहुत बड़ी घोषणा कर दी है। राज्य में अठारह से पचास साल तक की महिलाओं के लिए शुरू की गई झारखंड मुक्ति मोर्चा कांग्रेस राष्ट्रीय जनता दल की महागठबंधन सरकार की महत्वाकांक्षी योजना झारखंड मुख्यमंत्री maiya samman yojana की राशि को डबल करने की बात कर दी है। आप यहां पर देख सकते हैं मुख्यमंत्री जी ने यह ऐलान कर दिया है कि मुख्यमंत्री maiya samman yojana का जो पैसा है इसको डबल कर दिया जाएगा, ठीक है, इसको डबल कर दिया जाएगा। आगे देखिए यहाँ पर आगे लिखा गया है, जी हाँ, हेमंत सोरेन की सरकार ने कहा है कि वह maiya samman yojana की राशि को एक हजार रुपये से बढ़ाकर दो हजार रुपये कर देंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं मुख्यमंत्री जी का कहना है कि ये जो राशि अभी एक हज़ार दिया जा रहा है इसको डबल कर दिया जाएगा और अब आप लोगों के अकाउंट में दो हज़ार रुपया आएगा, यानी चुनाव से पहले आप लोगों के अकाउंट में दो हज़ार रुपया भेजा जाएगा। ये जो योजना है कब से लागू होगी, आप लोगों के अकाउंट में कब से दो हज़ार रुपया भेजा जाएगा, इसको लेकर अभी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुआ है, नोटिस जारी नहीं हुआ है, लेकिन जैसे ही जारी होगा मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो यहाँ पर मुख्यमंत्री जी खुद कहे हैं कि जो मुख्यमंत्री maiya samman yojana में जो अभी आप लोगों को एक हज़ार रुपया मिल रहा है इसको डबल करके आप लोगों को अब दो हज़ार रुपया दिया जाएगा। अब बात ये हमें देखना है कि ये राशि आप लोगों का डबल कब हो जाता है। इसके बाद हमारे पास जो अगला अपडेट है, आप यहाँ पर अगला अपडेट देख सकते हैं कि किस प्रकार से मुख्यमंत्री maiya samman yojana में भ्रष्टाचार हो रहा है और इस चीज़ को लेकर यहाँ पर शिकायत दर्ज कराया गया है। यह हमारा हिंदुस्तान पेपर का अपडेट है, देख लीजिए यहाँ पर क्या कहा गया है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस अपडेट में कहा गया है कि मैया योजना में भ्रष्टाचार की शिकायत।
बहुजन समाज पार्टी के जिलाध्यक्ष मुकेश कुमार वर्मा ने सरकार की महत्वाकांक्षी maiya samman yojana में भ्रष्टाचार की शिकायत मुख्य सचिव को पत्र भेजकर की है। कहा कि योजना में प्रखंड स्तर पर भ्रष्टाचार हो रहे हैं। कंप्यूटर ऑपरेटर, पंचायत सचिव से लेकर प्रखंड स्तरीय पदाधिकारी भ्रष्टाचार में लिप्त है। देखिए यहाँ पर बताया जा रहा है कि किस प्रकार से भ्रष्टाचार हो रहे हैं। आगे आप यहाँ पर देख सकते हैं क्या लिखा गया है। कई आवेदकों का आवेदन देने के दो माह बाद भी उनके खाते में पैसा नहीं आया है। आवेदक जब प्रखंड कर्मी और बिचौलिया से मिलते हैं तो उनका पैसा खाते में पहुंच जाता है। उन्होंने इसकी उच्च स्तरीय जांच की मांग की है और ये बात बिल्कुल सही है। अब मुख्यमंत्री जी आदेश तो दिए हैं, लेकिन अभी तक बैंक अकाउंट में पैसा नहीं आ रहा है। तो गलती हो सके कर्मचारी की हो सकती है, हो सके ये लोग पैसा नहीं भेज रहे हैं, या फिर कुछ भी हो सकता है। ये पॉलिटिक्स है, पॉलिटिक्स समझना बहुत ही जटिल काम है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का शिकायत हो रहा है। बहुत कोई के अकाउंट में पहले किस्त का पैसा आ गया लेकिन दूसरे किस्त का पैसा नहीं आया। बहुत कोई ऐसे हैं जो दो महीना पहले आवेदन दे चुके हैं, उसके अकाउंट में ना तो पहले किस्त का पैसा आया ना ही दूसरे किस्त का पैसा आया। तो कुछ इस प्रकार का भ्रष्टाचार हो रहा है और इसको लेकर एक शिकायत पत्र लिखा गया है। इसके बाद अगर आप लोग अगला अपडेट देखेंगे तो कल्पना सोरेन जी क्या कह रहे हैं देख लीजिए। कल्पना सोरेन जी का कहना है, चुनाव के बाद भी चालू रहेगी मैया योजना, बंद होगा भाजपा का खाता। हेलो, आप यहाँ पर देख सकते हैं कल्पना सोरेन जी का कहना है कि ये जो मुख्यमंत्री maiya samman yojana है ये अनवरत चलती रहेगी, ये बंद नहीं होगी। चुनाव से पहले भी चल रही है और चुनाव के बाद भी ये चलेगी। मतलब ये चीज़ जान लीजिए कि मुख्यमंत्री maiya samman yojana बंद नहीं होगा। और एक चीज़ आप लोग ये चीज़ जान लीजिए, देखिए यहाँ पर एक बहुत ही अच्छी बात है, अभी तो हमारा हेमंत सोरेन का सरकार है, ठीक है, हेमंत सोरेन का सरकार है और हेमंत सोरेन के सरकार द्वारा मुख्यमंत्री maiya samman yojana का पैसा दिया जा रहा है। आगे किसी का भी सरकार बने, चाहे हेमंत सरकार का ही दोबारा ऐसा बने, चाहे बीजेपी का बने या फिर टाइगर जयराम महतो का बने, किसी का भी बने, आप लोगों को इस प्रकार का सम्मान राशि मिलता रहेगा। जैसे बीजेपी वाले बोल रहे हैं कि अगर उनका सरकार बनता है तो आप लोगों को प्रत्येक महीना इक्कीस सौ इक्कीस सौ रुपया मिलेगा। अभी हेमंत सोरेन जी maiya samman yojana के तहत एक एक हजार दे रहे हैं, बहुत ही जल्द इसको डबल करेंगे, यानी आपको दो दो हजार रुपया मिलेगा। तो किसी का भी सरकार बने आप लोगों को ही लाभ है, आप लोगों को ये लाभ मिलता रहेगा। और देखिए हमारा बीजेपी की ओर से जो योजना आने वाली है जिसका नाम है गोगो दीदी योजना, ठीक है, ये जो हमारा गोगो दीदी योजना है इसका जो लाभ है पंद्रह साल से लेकर उनचास साल तक की जो भी लड़कियां हैं, जो भी महिलाएं हैं, इस योजना का लाभ ले सकती है। और इस योजना के तहत हर एक महिला को इक्कीस सौ रुपया यहाँ पर प्रत्येक महीना मिलेगा, इक्कीस सौ रुपया प्रत्येक महीना मिलने वाला है। और इसका जो आवेदन है अक्टूबर महीना से शुरू हो जाएगा। अक्टूबर महीना से आप लोग गोगो दीदी योजना के फॉर्म को भर सकते हैं।
गोगो दीदी योजना से रिलेटेड या फिर किसी भी योजना से रिलेटेड जो भी अपडेट आएगा आप लोगों को इस चैनल के माध्यम से पता चलेगा। तो आप लोग फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर करें। तो हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।